Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है Competition Community के यूट्यूब चैनल में। और आज हम यहाँ पर जो टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं ये है data interpretation. ये इसका Part 1 वीडियो, इसका Part 2 वीडियो जो है कल आएगा और इसी के साथ हमारा जो है पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा। ठीक है, स्टार्टिंग में हमने आपको बताया भी था कि मार्च एंड तक सिलेबस कंप्लीट होना है, तो कल एक दिन एक्स्ट्रा बस हम ले रहे हैं फर्स्ट ऑफ अप्रैल, और पूरा कोर्स जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा। बात करते हैं इस data interpretation की, तो इस data interpretation के जो सवाल आते हैं वो तीन टॉपिक से आते हैं, जो कि है आपका ratio, ठीक, और average से आता है, औसत और प्रतिशत से। और इसके वेटेज की यदि मैं बात करूं तो चार क्वेश्चन आपका फिक्स्ड है 25 से, मतलब अच्छा खासा वेटेज है इस टॉपिक का। केवल दो टॉपिक के अंदर ही अंदर आपके चार क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो जाएंगे। लेकिन टॉपिक कहां से आता है, क्वेश्चन कहां से आते हैं, तो ratio से, यानी औसत से, अनुपात से और प्रतिशत से, इन तीनों टॉपिक से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। हाँ, यहां पर जो क्वेश्चन रिप्रेजेंट करने का तरीका है वो चार अलग-अलग तरीके हैं, जिसमें से एक है पाई चार्ट, दूसरा है bar graph, ठीक, तीसरा है आपका लाइन चार्ट, रेखा चित्र, और चौथा है आपका टेबल। ठीक है, तो ये चार तरीके हैं यहां पर क्वेश्चन बनाने के। तो आइए स्टार्ट करते हैं। data interpretation को इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार क्वेश्चंस मायने रखता है और आसान भी है क्योंकि इन टॉपिक्स से आता है, तो इन टॉपिक्स को जो हमने पहले कवर किया उसमें जो कॉन्सेप्ट, जो फॉर्मूला हमने देखा था वो यहां जरूर यूज होगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम पाई चार्ट से स्टार्ट करेंगे। तो पहले हम यहां पर देख लेते हैं, समझते हैं पाई चार्ट क्या होता है। पाई चार्ट देखिए, यहां पर इस तरीके का जो है ग्राफ आपको दिखाया जाता है पाई चार्ट में, जिसमें कि यहां पर आप देखेंगे तो कुछ वैल्यूज दिए हुए हैं। इन वैल्यूज की अगर मैं बात करूं तो यहां विभिन्न विभागों में कर्मचारियों को प्रतिशत दिया है, जिसमें से एचआर जो है, ये एचआर है, इसका 8% दिया हुआ है। आईटी में आपका 15% दिया हुआ है, ठीक है, अकाउंट्स है ये, और ये 25% यहाँ पे दिया हुआ है। फिर मार्केटिंग है, ये मार्केटिंग का 22% दिया हुआ है, और प्रोडक्शन का यहाँ पर 30% दिया हुआ है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होंगी। बात करें यहाँ पर आगे, यहाँ दिया हुआ है pie chart shows the percentage distribution of 800 employees. तो टोटल 800 एम्प्लॉयज है जिनका यहाँ पर परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन दिया है अलग-अलग विभाग में। तो इस तरीके से कभी भी कोई क्वेश्चन आपको दिखता है तो पहले आप डेटा को समझिए क्या दिया उसको समझ के पढ़िए और फिर यहां पर आप उसको क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो देखिए पहला प्रश्न है, how many employees are working in the field of marketing. देखिए पाई चार्ट की मैं बात करूं तो यहां पर या तो प्रतिशत मान के ऊपर आधारित प्रश्न पूछा जाता है, यानी परसेंटेज वैल्यूज पर दिया हुआ आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या डिग्री वैल्यू पर। जब डिग्री वैल्यू पर पूछा गया तो टोटल डिग्री जो होता है वो 360 डिग्री होता है। परसेंटेज में पूछा गया तो पूरा का पूरा वैल्यू जो है वो परसेंटेज रहता है। अब यहां से आपको जो वैल्यू दिया गया है वो है मार्केटिंग का।
मार्केटिंग की बात करें तो मार्केटिंग में कितना percent लोग काम कर रहे हैं, तो 22% लोग काम कर रहे हैं। 22 डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाइड बाय यहाँ पर 800 है, तो दो जीरो यहाँ पे कट जाएंगे, 8 से मल्टीप्लाई करोगे तो 16 और 16 प्लस 1 यानी 176 इसका वैल्यू होगा। बहुत आसान है, ठीक। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत इजी आपके लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं SSC में। बैंकिंग में जब हम जाएं तो बैंकिंग में थोड़ा सा डेप्थ रहता है, ठीक है, मिसिंग डीआई, ये सब क्वेश्चन जो है अभी SSC के पैटर्न में नहीं आ रहा है। हाँ, जहां तक बैंकिंग की बात करूं तो यहां पर केवल परसेंटेज ही नहीं, टॉपिक बेस्ड डीआई भी आता है। तो जब हम बैंकिंग के कोर्स वगैरह लाएंगे तो वहां हम उस चीज को डिस्कस करेंगे। अभी हम SSC के ऊपर फोकस रख के केवल SSC के क्वेश्चंस हम देखेंगे कि किस पैटर्न के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, ये आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है। अब यहां पर जो है एंगल डिग्री मेजर में दिया है, ये आपका 64.2 डिग्री दिया है यहां पर, ठीक। ए का 73.8 डिग्री दिया हुआ है, बी का 72 डिग्री दिया हुआ है, सी का, ठीक है, और इसका ई का वैल्यू दिया हुआ है 93 डिग्री, ये 57 डिग्री है, यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा। अब यहां पर क्या दिया है, pie chart gives the distribution of 5 departments A B C D E in a company, जिसमें कि टोटल एम्प्लॉयज जो है वो आपके 900 है, जिसका यहां पर डिग्री इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है। चलिए ये थोड़ा करेक्ट करना, ये 900 नहीं होगा, 9000 होगा, ठीक है, 9000 है, हिंदी में जो है डेटा सही दिया हुआ है। अब if the number of employees working in A are X, A में जो वर्किंग कर रहे हैं वो एक्स है, जो कि यहां पर 64.2 डिग्री दिया हुआ है, और total employ working in C and E is Y, तो सी और ई का कंबाइंड करके वाई है, ये सी है और ई है, इन दोनों को कंबाइंड करके जो है वो वाई है। तो मान आपसे किसका पूछ रहा है, वाई माइनस टू एक्स का मान पूछ रहा है, आपका यहां पर वैल्यू दिया हुआ है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि y माइनस टू एक्स क्या है, तो कोई बच्चा बोलेगा सर यहाँ ई का मान निकाल लेते हैं और यहाँ सी का मान निकाल लेते हैं, ये वाई हो जाएगा। फिर x का मान निकाल लेते हैं, इसका दुगना कर लेते हैं और y माइनस टू एक्स करके आंसर निकाल लेते हैं। लेकिन देखिए जब आप SSC का एग्जाम दे रहे हैं तो आपके पास एक ही घंटा है। तो अगर यहां पर हम देखें कि इसको सॉल्व करना है, कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं इसको कि y माइनस टू एक्स निकालना है, तो डायरेक्ट आप डिग्री पर काम करिए। Y का मतलब हो गया इन दोनों का सम, इन दोनों का सम मतलब y का मतलब कितना हो जाएगा 93 प्लस 72, तो ये 5 आएगा, 9 प्लस 7 मतलब 165 डिग्री। और 2x को माइनस करना है, इसमें से 2x को माइनस करना है, तो x का दोगुना कर दीजिए, मतलब 128.4 माइनस करेंगे तो यहां पर आ जाएगा ये 4, ये बन जाएगा 10, मतलब 6, 6 से कटेगा तो ये बन जाएगा 14, 14 माइनस 8 आएगा तो 6, 5 से जाएगा तो 3, 36.6 डिग्री, मतलब ये कितना है 36.6 डिग्री है। एक बार आपने सारी चीजें डिग्री में कैलकुलेट कर गई, अब यहां से आप डायरेक्टली वैल्यू निकालिए इसका 36.6 डिग्री का मान कितना होता है, तो 36.6 डिवाइडेड बाय 360 मल्टीप्लाइड बाय टोटल वैल्यू दिया है 9000, तो यहाँ 9000 एक बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एक डेसिमल को मैं हटा देता हूं, यहां से इसको जीरो को हटा देता हूं एक डेसिमल के साथ, एक शून्य को यहां से हटा देते हैं, ठीक है। 90 है ना, 4 से काटोगे तो यहां पर आ जाएगा वैल्यू, चलिए 9 से काटेंगे तो 4 बन जाएगा, 90 से काटोगे यहां पर 10 आएगा।
ठीक है, चार से इसको काटने पर बन जाएगा नाइन टाइम्स, फिर सिक्स आ रहा है ना तो वन जा फिर five, nineteen, one point five आ रहा है, दस से मल्टीप्लाई करने पर नौ सौ पंद्रह इसका वैल्यू आएगा। तो यहाँ से ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर है, यहाँ तक बात समझ में आ गई? आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ दिया what is the number of offices in which the number of employees of the company between 350 and 650। अब यहां से आपको निकालना है ऐसे कितने ऑफिस है जिसमें कि आपके नंबर ऑफ एम्प्लॉयज जो है वो 350 से 650 के बीच में। तो एक तरीका तो ये हो सकता है कि आप A B C D E के सारे के सारे वैल्यूज निकालें और सारे के सारे वैल्यूज निकालने के बाद देखें कि कौन-कौन सा 350 से 650 के बीच में। बट थोड़ा और स्मार्ट तरीका सोचिए। स्मार्ट तरीका ये हो सकता है कि आप 350 का डिग्री मान निकालिए और 650 का डिग्री मान निकालिए। इसका डिग्री मान निकाल करके देखिए कि कौन-कौन सा डिग्री मान इसके बीच में है। तो उसके लिए आपको क्या दिया है कि टोटल जो वैल्यू है ये 2400 है। तो अगर मैं 350 का डिग्री मान निकालूं तो 350 का डिग्री मान कितना होगा? सबसे पहली बात आपको समझना है कि टोटल वैल्यू जो है वो 2400 है और 2400 का वैल्यू जो है ये है 360 डिग्रीज। तो यहां पर जो है 350 है, 350 का वैल्यू निकालना है तो ये हो जाएगा 360 डिवाइडेड बाय 2400 मल्टीप्लाइड बाय 350। अगर इसको हम 12 से काट दें, 12 से काट, चलिए एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो कट जाएगा। 12 से काटने पर ये 3 बनेगा, ये बन जाएगा 2। ठीक है, मतलब ये हो गया आपका 105 बटे दो, मतलब कितना आ रहा है 52.2 डिग्री। तो ये इसका लोअर लिमिट है। और वहीं अगर आपको अपर लिमिट देखना है तो 650 है, तो 650 का वैल्यू भी एक बार देख लेते हैं फटाफट कितना आएगा। तो हो जाएगा 360 डिवाइडेड बाय दो हजार चार सौ मल्टीप्लाइड बाय 650, तो ये हो जाएगा भाई डिग्री मान 650 का, 650 एम्प्लॉय का। अब अगर इसको कैलकुलेट करें तो दो जीरो यहां से भी कट जाएंगे, अगर इसको 12 से काटा जाए तो 3, ये 2 बन रहा है। अगर इसको 3 से मल्टीप्लाई करें तो 15, अट्ठारह प्लस एक उन्नीस डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो कितना आ जाएगा, 2 से काटने पर बन जाएगा 9 18, फिर 97.5 आ रहा है। अब आप खुद बताइए कि इन, इन दोनों के रेंज में क्या वैल्यूज है, 52.5 से 97.5 के बीच में क्या वैल्यूज है। ये वैल्यू दिख रहा है 54, ये वैल्यू दिख रहा है 90, ये दिख रहा है 72, ये तीन वैल्यूज ही है। 126 97.5 से बड़ा है, 18 इससे छोटा है, मतलब इसके रेंज में केवल सी है, डी है और ई है। तो तीन ऑफिसेस ऐसे हैं, थ्री ऑफिसेस ऐसे हैं। अगर कौन कौन से पूछ लेगा तो आप बताएंगे कि सी है, डी है, ई है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, if the percentage of the employees in C is 20%, अच्छा ठीक है, ये मेल एम्प्लॉयज दिया है, सी के मेल एम्प्लॉयज की बात करूं तो सी के मेल एम्प्लॉयज जो है ये 20% है और फीमेल एम्प्लॉयज ई में जो है वो है 40%। Then what is the ratio of number of female employees in C to the number of male employees, female employees in E? ठीक है, तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं। यहाँ पर फीमेल एम्प्लॉयज जो है आपके सी में, सबसे पहली बात, मेल एम्प्लॉयज कितने हैं सी में, ये 20%। आपको ratio किसका निकालना है, फीमेल एम्प्लॉयज सी का और फीमेल एम्प्लॉयज ई का। तो फीमेल एम्प्लॉयज सी का अनुपात फीमेल एम्प्लॉयज जो ई में है इसका आपको अनुपात निकालना है। तो पहली बात समझिए, आपको जो दिया है वो मेल एम्प्लॉयज कितने हैं सी में दिया है 20% दिया हुआ है। तो अगर मेल एम्प्लॉयज 20% है तो फीमेल एम्प्लॉयज 80% होने चाहिए जो सी में है, ठीक है। 80% किसका, सी के एम्प्लॉयज का। और सी में कितने हैं, तो सी में 54 डिग्रीज है। अनुपात की बात करें तो यहां से आपको समझना है कि फीमेल एम्प्लॉयज ई में कितने हैं, तो 40% है, 40% है। और ई का डिग्री मान कितना है, तो ई का डिग्री मान 72 डिग्री है, ठीक। चलिए अब अगर हम यहां से इसको कैलकुलेट करें, 40 का दुगना है, 18 से कैलकुलेट करोगे तो 18 का 3 गुना है, 18 का 4 गुना है। 2 से अगर इसको काटोगे तो ये पूरा कट जाएगा, 2 आएगा, मतलब 3 यहां पे आ रहा है और अनुपात के आगे 2 आ रहा है, तो 3 अनुपात 2 इसका सही उत्तर होगा, ठीक। ए जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। 40% of the number of employees in A are shifted equally to B and E. Then what is the difference between the employees in B and C? तो आपको यहां पर बी और सी के एम्प्लॉयज का डिफरेंस निकालने को बोला गया, किसका किसका, बी का और सी का डिफरेंस आपको निकालने को बोला गया। देखिए सी का वैल्यू तो चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन यहां पर एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन ये दिया है कि 40% जो आपके ए के एम्प्लॉयज है इसको इक्वली आप डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं दो वैल्यूज में, एक तो ई में ई में चले जाते हैं इसके आधे और एक बी में चले जाते हैं इसके आधे, इक्वली बोला गया। मतलब यहां से 20% जो ए है इसका आधा मतलब 20% ए का बी में भी जाएगा, 20% ए का जो है वो ई में भी जाएगा। तो यहां से समझिए कि इस 20% का वैल्यू जो ई में जा रहा है इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, हमारा मतलब जो है वो बी और सी के डिफरेंस का है, तो हम बी और सी के डिफरेंस पर काम करेंगे। पहले बात करते हैं सी का एंगुलर वैल्यू। सी का एंगुलर वैल्यू है 54 डिग्रीज का और बी की बात करें तो बी का है 18 डिग्रीज का, लेकिन ये पहले है। अब 20% ए का भी इसमें आ जाएगा। 20% ए का डालने का मतलब यहां पर ए का जो एंगुलर वैल्यू है वो है 126 डिग्री, तो 126 डिग्री का 20% निकालोगे और 20% का वैल्यू आप सब जानते हैं एक बटा पांच होता है, वन बाय फाइव होता है, तो 126 का वन फिफ्थ वैल्यू इसमें जुड़ेगा। 126 का वन फिफ्थ वैल्यू करने का मतलब टू जा, ठीक है, 25 टाइम्स आएगा, 125.2 आएगा। इतना डिग्री मान है, एक्चुअली परसेंटेज नहीं है, डिग्री है, ठीक है। इतना डिग्री मान और जुड़ जाएगा इसमें, ठीक। तो अब इसका और इसका डिफरेंस चाहिए हमें, तो इसका इसका डिफरेंस बताइए कितना होगा। देखिए अगर 54 में से 18 को माइनस करूं तो बचा 36, इस 36 में 25.2 डिग्री और माइनस कर देते हैं तो आ जाएगा 10.8। तो 10.8 डिग्री जो है वो बी के मान का और इसके मान का डिफरेंस है। तो बार-बार आप यहां पर डिग्री मान डिग्री मान निकालने के बजाय एक बार सारे डिग्री मान को घटा लीजिए, डिफरेंस निकाल लीजिए, लास्ट में फाइनली एक, एक बार जो डिग्री मान आया इसका आप वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो टोटल वैल्यू कितना है, 2400 है, तो इसका वैल्यू हो जाएगा divide by 360 multiplied by 2400, ठीक।
एक दशमलव को हम हटा देते हैं, इस डेसिमल वैल्यू को हटाने के लिए एक शून्य को हटा देते हैं। अगर एक जीरो को इससे काटे तो एक जीरो इससे कट जाएगा, बारह से काटोगे तो तीन बार कटेगा, बारह से काटोगे दो बार कटेगा, तीन से काटोगे थर्टी सिक्स टाइम्स कटेगा, थर्टी सिक्स इंटू टू जो है ये सेवेंटी टू होता है। ठीक, सेवेंटी टू इस सवाल का सही उत्तर होगा। A is the correct answer for this question. Clear, यहाँ पे समझ में आ गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल दिया हुआ है यहाँ पर 2016 में if total of one thousand fourteen thousand six hundred sixteen units were sold by sold, then what is the number of units of product sold by D। अब देखिए यहाँ क्या दिया है, पहले समझिए। दिए गए पाई चार्ट में 2016 में एक कंपनी पांच उत्पादनों यानी कि A B C D E में कितने मात्रा जो है वो बिक्री गई ये बताता है। तो यहां से आपको दिया हुआ है डिग्री मान। अब इस डिग्री मान में भी इसने ये कह दिया कि टोटल इतने सोल्ड हुए थे 2016 में, तो आपको डी का सोल्ड कितना हुआ ये निकालना है। तो डी का सोल्ड कितना होगा, यहां पर 100 है तो 100 डिवाइडेड बाय 360 मल्टीप्लाइड बाय 14,616, एक जीरो इससे कट जाएगा। ठीक, अब अगर इसको सॉल्व करें तो 6 से कटेगा 6 बार, 6 से काटोगे तो 2 बार कटेगा, फिर 26 है 4 टाइम्स कटेगा, 21 है 3 टाइम्स कटेगा, 36 है 6 टाइम्स कटेगा, 6 से काटोगे 4 बार जाएगा, फिर 0 है 406 है, इसमें 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो 4060 आएगा, 4060 मतलब सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? पाई चार्ट में कैसे हमको इसको सॉल्व करना है, डी का मान निकालना था, 4060 is the correct answer. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है यहां पर आपके स्क्रीन के ऊपर, if 1500 units of product D were sold in 2016 and the total number of units sold in company in 2017 is 18% more than sold in 2016, then what is the total unit sold in 2017? देखिए सवाल में दिया है, अब थोड़ा सा यहां पर चेंज किया है कि 2017 का डेटा निकालना है, ये आपका 2016 का डेटा है। 2016 में आपको यह बताया गया कि डी ने जो सोल्ड किया वो 1500 यूनिट्स सोल्ड किए। सबसे पहली बात, डी का संगत कोण जो है वो 100 डिग्री है और 100 डिग्री का जो मान आपको दिया हुआ है वो कितना दिया है, ये दिया है 1500 यूनिट। ठीक, यहां शायद ये टाइपिंग एरर, इसको हटा देते हैं। और 1500 यूनिट का जो वैल्यू है ये 100 डिग्री के बराबर है, तो टोटल जो यूनिट सोल्ड हुए होंगे वो 360 डिग्री हुए होंगे। और अगर यहाँ 15 गुना हो रहा है तो यहाँ भी 15 गुना होगा। एक जीरो को यहां से हटा देते हैं, पंद्रह इंटू छह होता है नब्बे, पंद्रह इंटू तीन होता है पैंतालीस, प्लस नौ करोगे तो फिफ्टी फोर आएगा, फाइव फोर डबल जीरो। ठीक, ये five four double zero total units sold है कब, तो ये सोल्ड है भाई 2016 में टोटल यूनिट है, क्योंकि 360 डिग्री टोटल वैल्यू होता है और 100 डिग्री का मान आपको दिया हुआ था 1500। और अब आपको क्या चाहिए कि 2017 में कितने यूनिट सेल, सेल हुए, और ये बताया गया है कि 2016 में टोटल जितने सेल हुए थे 2017 में उसमें 18% ज्यादा सेल हुए। 18% ज्यादा निकालना आप सब लोग जानते हैं कि अगर ये इनिशियल वैल्यू है 5400, इसमें 18% बढ़ाना मतलब 118 डिवाइडेड बाय 100 कर देना, दो जीरोस यहां से कट जाएंगे। ठीक है, अब आप बताइए कि 54 का गुणा करें तो कैसे करें। देखिए 50 निकालना बहुत आसान है, इसका आधा कर लीजिए तो आ जाएगा 59 और इसमें दो जीरोस और मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये 50 गुणे हो गया। क्योंकि देखिए 50 गुणे का मतलब करने का मतलब होता है कि आप इसमें दो जीरोस लगाइए, 100 बटे दो मल्टीप्लाई करिए। तो मैं पहले आधा कर रहा हूं और इसमें दो जीरोस लगा रहा हूं, ये इसका 50 गुणे हो गया। 4 गुणे और है तो 4 गुणे मतलब 32 और इन दोनों 11 का मतलब 440, तो इसको जोड़ लीजिए, ठीक है। तो ये सब कैलकुलेशन tricks है। 2 यहाँ पे 7 आ जाएगा, यहाँ पर 13, 6372 इसका वैल्यू होगा 6372, मतलब सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए, If 320 units of product A were sold by company, then how many units of products B and E together were sold by company? A ने 50 डिग्री, A का 50 डिग्री है और 50 डिग्री का मान दिया हुआ है 320। आपसे पूछ रहा है कि B plus E का टोटल बताइए, तो B का बताइए 35 डिग्री है और यहाँ 55 डिग्री, 35 प्लस 55 डिग्री कितना हो गया, तो आप कहेंगे 90 डिग्री हो गया। और अगर 50 डिग्री इतना है तो 90 डिग्री कितना होगा, 320 डिवाइडेड बाय 50 मल्टीप्लाइड बाय 90। दो जीरो यहाँ से कट गए, 5 से काटोगे तो 64 होगा, 9 से इसको मल्टीप्लाई करने पर बताइए कितना आएगा, ठीक है, 36 और 6 यहाँ पर केवल यही है तो यही होना चाहिए। हालांकि पूरा कैलकुलेट करना है तो 954 प्लस 357 आ जाएगा, ठीक है, 576 इसका वैल्यू आ रहा है। क्लियर है यहाँ पर किस तरीके से हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं, ठीक है। आसान आते हैं, इजी क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं आता। तो पाई चार्ट हम अभी डिस्कशन कर रहे थे। चलिए एक दो सवाल और देखते हैं। इस तरीके का जो सवाल है इसमें आप देखेंगे कि यहाँ कंबाइंड क्वेश्चंस है, ठीक है। तो लेटेस्ट पैटर्न में भी ऐसा सवाल भी देखने को मिला है, ठीक है। ये आपका 17 डिग्री है, 17 परसेंटेज है, ये 20% है, ए का वैल्यू, ये बी है, सी 19%, ये 14 है, ये 12% है, ठीक है। आशा करता हूं ये आपको दिखाई दे रहा होगा। अब यहां से आपको दिया हुआ है सेक्शन में कितने गर्ल्स हैं। अब सवाल को पहले समझ लीजिए। Following pie chart represent the percentage distribution of 800 students in class 12th in a school in 6 different sections A B C D E. तो 800 बच्चों का परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन जो दिया है टोटल स्टूडेंट्स का दिया हुआ है। दूसरी बात यहां दी हुई है कि यहां नीचे टेबल ग्राफ जो है ये बता रहा है कि गर्ल्स कितने हैं अलग-अलग क्लास में 12th में। तो 6 सेक्शंस है A B C D E F. तो अगर सारे स्टूडेंट्स की बात करें तो परसेंटेज से निकलेगा, लेकिन गर्ल्स कितने हैं ये निकालना है तो यहाँ पे डायरेक्टली दिया हुआ है टेबल में कि ए सेक्शन में 102 गर्ल्स, बी में 80 गर्ल्स, सी में 104 गर्ल्स, इस तरीके से, ठीक। तो अगर कोई सवाल में आपसे बॉयज की संख्या पूछे तो कैसे निकालेंगे? देखिए टोटल, जैसे ए का टोटल बॉयज की बात करें तो 20% है, गर्ल्स की बात करें तो यहां पर 102 है, तो अस्सी एक आठ सौ का आप 20% निकालेंगे टोटल आ जाएगा, जिसमें से 102 माइनस करोगे तो वहां से जो है values of number of boys आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको ये ग्राफ को रीड करना है। तो ऐसे कंबाइंड ग्राफ भी आते हैं एग्जाम में, उसके लिए भी आपको रेडी रहना है। The total number of girls in section B C D together is what percent more than the total number of boys in A B D.
तो गर्ल्स आपको चाहिए कहां कहां से, तो B plus C plus D से। बॉयज आपको कहां से चाहिए, तो A plus B plus D से टोटल। बॉयज की बात करें तो A plus B plus D से टोटल बॉयज आपको चाहिए। तो पहले गर्ल्स की बात करते हैं, B plus C plus D पर डी करने पर 98 है, 98 में अगर 104 जोड़ना है तो पहले दो भेज देते 100 बन जाएगा। 100 में यहां बचा 102 तो 202 हो गया। 202 में इस 80 को जोड़ोगे तो 282 आएगा। ये टोटल गर्ल्स है यहां पर। बॉयज की मैं बात करूं तो देखिए ए बी डी में पहले तो गर्ल्स की संख्या देखिए, गर्ल्स है 102 संख्या ए में, बी की बात करूं तो 80, सी की डी की बात करूं तो 98, ये है गर्ल्स की संख्या, ठीक। लेकिन हमें चाहिए बॉयज की संख्या, तो आपको यहां पर ए में 20% दिया हुआ है कितना टोटल स्टूडेंट्स, तो टोटल स्टूडेंट्स 20% किसका, तो 800 कहेंगे आप, क्योंकि 800 टोटल विद्यार्थी है, तो 800 का 20% कितना होता है, 160 होता है। इन दोनों को माइनस करोगे तो कितना आ रहा है, ये आ रहा है 58, इतने बॉयज होंगे ए में, ठीक है। बी की बात करें तो बी में गर्ल्स अस्सी पर अस्सी है और यहां पर 18% है टोटल। यहां पर जो स्टूडेंट्स है 800 का 18% निकालोगे तो 144 आएगा, माइनस करने पर जो वैल्यू आ रहा है 64 का आ रहा है, ठीक है। तो इतने बॉयज है बी में। डी की बात करें तो 98 गर्ल्स है और डी की यहां से बात करें तो 17% है, तो 17% किसका, आप कहेंगे 18 का, 800 का, दो जीरोस यहां से कट गए तो बताइए कितना आएगा, 56 प्लस 8 प्लस इतना 136, तो 136 इस पे जोड़ लेते हैं। 136 जोड़ने पर यहाँ माइनस करने पर 98 से तो यहां पर आएगा 38, मतलब इन तीनों को जोड़ना है और 8 प्लस 8 होता है 16 प्लस 6 करोगे तो 20 आएगा, 0, दो कैरी फॉरवर्ड हो गया, साथ में 3 प्लस 6 हो गया 9, 9 प्लस 5 करोगे 14 प्लस 2 करोगे तो 160 आएगा। मतलब इसका जो टोटल वैल्यू है 160 है, मतलब टोटल जो बॉयज है ए बी डी में वो कितना है 160 है। आपसे पूछ क्या रहा है सवाल में कि आपसे पूछ रहा है कि भाई ये वैल्यू इससे कितना ज्यादा है। तो आप जानते हैं कि अगर हम यहाँ परसेंटेज इंक्रीज की बात कर रहे हैं, ठीक है, परसेंटेज मोर की बात कर रहे हैं, तो फाइनल वैल्यू इनिशियल वैल्यू में अगर आप ratio ले लें तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये 282 देखते साथ समझ में आ रहा है कि आप यहाँ पर इसको काट सकते हैं, 80 बना सकते हैं और इसको 141 बना सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कितने का इंक्रीमेंट हुआ, आप कहेंगे 61 का इंक्रीमेंट हुआ। तो परसेंटेज इंक्रीज की बात करेंगे तो 61 का इंक्रीमेंट हो रहा है, डिवाइडेड बाय किसमें, इस 80 में मल्टीप्लाइड बाय 100, ठीक है, यही वैल्यू आएगा। अगर हम इसको काटें, ठीक है, किससे काट सकते हैं, अगर 20 से काटे तो ये 4 बनेगा या 5 बनेगा, 5 से मल्टीप्लाई करने पर 305 आ रहा है डिवाइडेड बाय 4, तो 7 टाइम्स हो गया 28, 28 के बाद 25 6.25, ठीक है, 76.25, यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम डिस्कस करेंगे bar graph को, यानी दंड आरेख। देखिए bar graph की हम बात करें तो कुछ इस तरीके से आपके ग्राफ दिखाई जाते हैं, इसमें इस तरीके के bar graph होते हैं।
ठीक, तो इसको आपको बताना रहता है। यहाँ पर कुछ हो सकता है ए बी सी डी के कुछ वैल्यूज होंगे, इस वैल्यूज को रीड करने होते हैं। जैसे ये 50 है, ये 100 है, 150, इस तरीके का डेटा आपका अरेंज रहता है। इस डेटा के वैल्यूज आपको निकालने आने चाहिए और उसके ऊपर आधारित प्रश्न जो है वो आपको सॉल्व करना आना चाहिए। अगेन क्वेश्चन की बात करूं तो परसेंटेज, ratio, average, इन्हीं सब टॉपिक से आपके क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, चलिए पहला सवाल देखते हैं। यहाँ पर आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, आप लोग को ये दिखाई दे रहा होगा। ठीक, यहाँ पे क्या है, नामांकित छात्रों का की संख्या है। तो यहाँ क्या दिया, the bar graph shows the number of student enrolled for science course in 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 an institute during the in 5 years. ठीक है, इंस्टीट्यूट्स ए एंड बी। तो यहाँ दो इंस्टीट्यूट है, संस्था ए है जो कि ब्लू कलर में है, संस्था बी जो है जो कि लाल कलर में। और इस ए बी में आपको लगभग यहाँ पर 5 वर्षों का 2014, 2015, 16, 17, 18 का डेटा दिया हुआ है। ठीक है, तो ये सवाल आपको यहाँ पर इस तरीके से रीड करना आना चाहिए कि यहाँ पर जो छात्र है उनका नामा, नामांकित कितने हैं, यानी कि टोटल एनरोल्ड स्टूडेंट्स। जैसे 2014 की बात करें तो 160 स्टूडेंट्स हैं, 15 की बात करें तो 225 स्टूडेंट्स है। इस तरीके से डेटा यहाँ पर अरेंज्ड है। एक बार आपने डेटा रीड कर लिया, अब क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए, what is the ratio of the total number of students enrolled in student in B in 2015 and 2017, यानी बी का आपको टोटल स्टूडेंट्स चाहिए। बी का टोटल स्टूडेंट्स 15 प्लस 17 का अनुपात आपको चाहिए ए का 14 प्लस 16 का। तो बहुत फोकस के साथ आपको ये सारे सॉल्व करने पड़ते हैं, क्योंकि यहां पर जो क्वेश्चंस है गलती होने के चांसेस भी रहते हैं। तो जब बी की बात कर रहे हैं तो 15 और 17 का, तो 15 और 17 का बी जब लेंगे तो देखिए बी का मतलब है ये लाल वाला, तो बी यहां पर 360 है और यहाँ 325 है, तो 300 300 जोड़ेंगे 600 आएगा, प्लस 85 है तो 685 यहाँ पर वैल्यू आएगा, करेक्ट। अनुपात 14 और 15, 14 और 15 की बात करें तो ए की बात हो रही है, यहाँ पर आपका 160 है और चौ-, 14 और 16 है तो ये 360 है, तो दोनों को जोड़ने पर 460 आ रहा है। ठीक, किससे काट सकते हैं इसको? आप कहेंगे सर 5 से काट सकते हैं, 5 से काट देते हैं। एक बार जा रहा है 18, 3, चलिए 13 टाइम जा रहा है, ठीक है, 65, फिर 35 आ रहा है तो 137, यही होना चाहिए। और इसको अगर काटे तो यहाँ पर 92 आ रहा है, ठीक है, तो ये डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ratio का क्वेश्चन तो बहुत आसान होता है। कभी भी आप किसी डीआई को देखें तो ratio के क्वेश्चन को कभी भी मत छोड़ना, बहुत आसान होता है ratio का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, the total number of students enrolled in in the institute B 2014, 16, 18 is what percent of the number of students enrolled in A during the 5 years. तो 2014, 16, 18 के दौरान संस्था बी में नामांकित जो छात्र हैं उनकी कुल संख्या 5 वर्ष, वर्षों के दौरान नामांकित जो छात्र ए में हुए उसके कुल संख्या का प्रतिशत कितना है बताना है। तो फोकस आपका जाना चाहिए बी में, बी का मतलब रेड कलर।
और 14 में, 16 में और 18 में, तो 14 में कितने 225, 16 में कितने 375, 18 में कितने 225, इसको जोड़ना है। तो देखिए 225 को और 375 को जोड़ना है, तो 25 और 75 तो 100 हो गया, 100 को इसमें दे देते हैं 200 में तो 300 बन जाएगा, 300 प्लस 300 आपका बन गया 600। 600 में अगर 225 को जोड़ेंगे तो 825 हो गए। ये टोटल स्टूडेंट्स है बी में जो कि दो हज़ार, 2014, 16, 18 में कंबाइंड है। ए की बात करें तो ए का कंबाइंड पांचों ईयर का चाहिए, तो पांचों ईयर की बात करें तो देखिए कितना कितना है। ब्लू वाले को टोटल जोड़ना है तो ये 160 है भाई, यहाँ पर 280 है, 300 है, 250 है और ये 260 है, तो सबको जोड़ना है हमें। कैसे जोड़ा जाए तो देखिए सपोज करिए अगर मैं यहाँ पर 260 को और इस 250 को जोड़ दूं, चलिए पूरा ही जोड़ लेते हैं, तो 510 हो जाएगा, 510 में इतना जोड़ोगे 810 होगा, 810 के बाद यहाँ 160 बचा है और 280 बचा है, इसको जोड़ने पर वैल्यू यहाँ पर आ जाएगा आपका 80 है, 8 में 6 जोड़ोगे 14 और 1 मतलब 15, ठीक है, ये आपका बन जाएगा कितना 12 और मतलब 1250 मल्टीप्लाइड बाय 100 इसका परसेंटेज वैल्यू आपको पूछा जा रहा है इस सवाल में, ठीक है। 25 से काटू तो ये बन जाएगा 50 और ये बन जाएगा 4, 4 से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, देखिए 25 मल्टीप्लाई करोगे 100 आएगा, एक कैरी फॉरवर्ड, 32 हुआ, 32 में एक जोड़ने पर 33 होता है, डिवाइडेड बाय 50 करना है, तो देखिए 50 से काटना है तो ये बन जाएगा 66 परसेंटेज, कितना आ गया 66 परसेंटेज, ठीक है। तो डी जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है यहां तक? चलिए next question, the average of the number of students enrolled in A during 14, 16, 18 is what percent less than the number of students enrolled in B during the 2017 correct to 2 decimal points. तो आपसे पूछा जा रहा है कि average आपके ए का 14, 16, 18 में, तो 14 में कितना 160, 18 में 16 में कितना तो 300, 18 में कितना तो 260, तो 260 और 160 इसको जोड़ने पर ये 100 को भेजोगे यहां पर तो यहां पर 360 प्लस 60 420 प्लस 300 करोगे 720 आ रहा है, लेकिन इसका average बोला तो 3 से बांटना पड़ेगा तो 240 इसका average है। औसत था ना, औसत का मतलब क्या होता है कि जितनी संख्या उसका योगफल बटे जितनी संख्या है वो, तो तीन, तीन संख्या थी, योगफल आया 720, 720 में हमने इसको बांट दिया 3 से तो 240 आ रहा है। ये जो 240 है 2017 के दौरान संस्था बी में अंकित कितने थे, तो 17 में बी की बात करें तो 325 अंकित थे, तो 325 से कितना प्रतिशत कम है ये आपसे निकालने को कहा जा रहा है। 325 से ये कितना कम है आपको निकालने को कहा जा रहा है। तो देखिए एक चीज मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया हुआ है जब हम percent डिस्कस कर रहे थे, चाहे परसेंटेज इंक्रीज निकालना हो चाहे परसेंटेज डिक्रीज निकालना हो, अगर हम इनिशियल वैल्यू फाइनल वैल्यू का ratio लेते हैं तो परसेंटेज वैल्यू में कोई भी फर्क नहीं पड़ता। तो यहां पर आप क्या कर सकते हैं, इसका ratio निकाल लीजिए। अगर मैं इसे काट दूं 5 से, 5 से काट दूं तो ये बन जाएगा अड़तालीस, फोर्टी एट।
और इसे यदि मैं पांच से काट दूं तो छह बार जाएगा 65 से, ठीक है। अब बताइए भाई कितना कम है, तो आपका जवाब होगा यहां पर 15 और 2 17 कम है, 65 में मल्टीप्लाइड बाय 100, ठीक है। तो अगर मैं इसे 5 से काटूं तो आएगा 13, इसे 5 से काटूं तो आएगा 20, तो बन गया 340। 340 डिवाइडेड बाय 13 मतलब कितना होगा ये, अगर इसको 13 से काटे 26, 26 टाइम्स जाएगा, फिर 80 आ रहा है तो 6 टाइम जाएगा, 26 पॉइंट लगभग आ रहा है वैल्यू, तो 26.15 इसका सही उत्तर होगा। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए next question, production of flavour of A in 2012। तो ए का 2012 में जो डेटा दिया हुआ है ये is what percent of the average production of B in all the years. तो बी के सारे ईयर्स में जो प्रोडक्शन है उसका टोटल वैल्यू आपको बताने को कहा गया, ठीक है। तो ये ब्लू कलर है। चलिए देखते हैं, ए का 2012 में जो प्रोडक्शन है वो है 50, is what percent less than production of B in all the years. अब देखिए बी के प्रोडक्शन को सारे ईयर्स में निकालना है। मैंने आपको एक चीज सिखा के रखा है डिविएशन, आप चाहे डिविएशन लगा सकते हैं या आप चाहे तो सबको जोड़कर बटे 5 भी कर सकते हैं, क्योंकि 5 वर्षों की बात हो रही है। तो अगर हम बी की बात करें तो बी की बात यहां से स्टार्ट होगी, ये 70 प्लस 40 हो गया 110, 110 प्लस 50 हो गया 160, 160 प्लस 40 हो गया 200, 200 प्लस 65 मतलब 265 आ रहा है। 265 को यदि मैं 5 से डिवाइड करूं तो यहां पर आएगा 5, 25 प्लस 15 यानी 53। 53 से कितना परसेंटेज कम है यही पूछा जा रहा है। तो अगर आप परसेंटेज डिक्रीज की बात करें तो 3 डिवाइडेड बाय 53 मल्टीप्लाइड बाय 100 होगा। अगर ये 50 होता तो ये 6% आना था, लेकिन क्योंकि ये 53 है तो 6% से थोड़ा छोटा होगा, यानी 5.66 वैल्यू होगा इसका, ठीक है। पूरा कैलकुलेट करना चाहते हैं तो 300 डिवाइडेड बाय 53 से आप इसको बांटिए तो 5 टाइम्स करे, कटेगा किससे, तो 265 से। माइनस करेंगे तो यहां पर 35 आएगा, दशमलव आ गया। अब बताइए ये 6 बार जाएगा 6 टाइम्स, ठीक, 318 से माइनस करोगे तो 320 आएगा, तो 320 अगेन 6 टाइम जाएगा, 5.66 आ रहा है अप्रॉक्सीमेटली। लेकिन उसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं क्योंकि ऑप्शन इस तरीके से सेट है कि आप इसको डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं। अगर 50 होता तो एग्जैक्टली 6% आना था, 50 से थोड़ा ज्यादा आपने कर दिया डिनोमिनेटर को, तो इसलिए 6 से थोड़ा सा कम होगा, 5.66% इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, रिजल्ट इन स्कूल, कितने लोग पास हुए कितने लोग फेल हुए। पास वाले जो है वो डार्क ब्लू में, फेल वाले जो है वो लाइट ब्लू कलर में है। तो अगर 2013-14 की बात करें तो 150 लोग पास हुए थे और 100 लोग फेल हुए थे, ठीक है। तो यहां पर bar graph represents the results in a school in, uh, students in a school for the 5 academic year 2013 से लेकर 14 वाला एकेडमिक ईयर से स्टार्ट होते हुए 17-18 वाले एकेडमिक ईयर, तो 5 अलग-अलग वर्षों के एकेडमिक ईयर्स का पास और फेल का डेटा दिया हुआ है किसी स्कूल का।
In which year was the percentage increase in the total number of pass students is the lowest in comparison to the previous year? तो किस ईयर जो है परसेंटेज इंक्रीज जो था, परसेंटेज इंक्रीज जो था as compare to the previous year, ठीक है, in which year the percentage increase in total student, total number of students passed in is the lowest in comparison to the previous academic year. तो आपको ये बताना है कि किस ईयर जो इंक्रीज हुआ वो लोएस्ट था। तो सबसे पहली बात यहां हम देखें तो 50 का इंक्रीमेंट हो रहा है 150 में, मतलब मल्टीप्लाइड बाय 100 करोगे तो यहां जो इंक्रीमेंट हुआ ये 33% का इंक्रीमेंट हुआ, 33.33, क्योंकि एक तिहाई है ना, वन थर्ड का वैल्यू आप लोग जानते हैं 33.33%। इसकी यदि हम बात करें तो यहां 100 का इंक्रीमेंट हो रहा है 200 में, मतलब टोटल यहां पर आपका 50 परसेंटेज का इंक्रीमेंट हो रहा है, 50% का, आधे का इंक्रीमेंट मतलब 50%। आपको निकालना है किस ईयर इंक्रीमेंट जो था वो लोएस्ट था। यहां वाला इंक्रीज नहीं हो रहा, पास वाले वैल्यूज यहां डिक्रीज हो रहा है, तो यहां वाले को आप कंसीडर ही नहीं कर सकते। 16-17 ऑप्शन में भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि 16-17 में आपका जो है अगर ऑप्शन में है तो इसको आप कंसीडर नहीं करेंगे, क्योंकि इंक्रीज वाले में, परसेंटेज इंक्रीज वाले में लोएस्ट जो है वो आपको निकालना है। इसकी अगर मैं बात करूं तो 50 का इंक्रीमेंट हो रहा है, 50 किसमें, 250 में, मल्टीप्लाइड बाय 100 कर लीजिए, 50 से काटोगे तो 5 आएगा, मतलब 20% का। तो देखिए इंक्रीमेंट तो 3 एकेडमिक ईयर में हुआ, एक हुआ 17-18 में, एक हुआ 15-16 में, एक हुआ 14-15 में, और सबसे कम जो इंक्रीमेंट हुआ वो यहाँ 17-18 में हुआ 20% का। तो 17-18 वाला जो डी ऑप्शन है ये सही होगा, क्योंकि किस वर्ष में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों की कुल संख्या में प्रतिशत वृद्धि इसके पिछले शैक्षिक वर्ष जो है की तुलना में, ठीक है, सबसे कम था, ये आपको बताना था। तो सबसे कम जो है वो 2017-18 में होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ दिया हुआ है average of the number of students who passed in the 5 academic year. पांचों एकेडमिक ईयर में जो पास हुए उसका average क्या है। average निकालने के लिए मैंने आपको बहुत सारी विधि बताई है, तो एक दो बार तो मैंने आपको डायरेक्ट टोटल करके बताया। अब यहां पर आप चाहे टोटल करिए या एज्यूम्ड मीन, मीन के जरिए, ठीक है, डिविएशन से भी आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप यहां मान के चल सकते हैं कोई वैल्यू, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं मान लेता हूं average 200 है, कितना मान लेते हैं, average 200 है पास का। अब हम डिविएशन में काम करेंगे, ठीक, तो ये इससे 50 कम है तो माइनस फिफ्टी कर लेते हैं, ये तो जीरो का डिविएशन देगा। अगला वाला वैल्यू जो है प्लस हंड्रेड आगे है, ये वाला वैल्यू जो है ये 50 आगे है, और आखिरी वाला वैल्यू जो है वो 100 आगे है। तो इस डिविएशन को डिवाइडेड बाय 5 कर लेते हैं, 50 50 कर दिया, 100 है प्लस 100 200 बटे चार पाँच करोगे तो 40 आएगा, और ये 200 है, 200 प्लस 40 होता है 240, 240, 240, मतलब डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? तो पास का average वैल्यू जो है वो है 240, यहां तक क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the approximate percentage correct to nearest integer of the students who failed during the 5 years taken together?
तो आपको बताना है यहाँ पर अप्रोक्सीमेट परसेंटेज क्या है बच्चों का जो फेल हुए हैं, जो कि टोटल का होगा, ठीक है। तो अगर हम देखें यहाँ पर 100 बच्चे फेल हुए, यहाँ पर 100 बच्चे फेल हुए, 250, 100 और 100, मतलब टोटल जो बच्चे फेल हुए वो 450 बच्चे हैं। और टोटल बच्चों की बात करें तो यहाँ आपके 250 बच्चे हैं, यहाँ पर आपके 300 बच्चे हैं, यहाँ भी 350 बच्चे हैं, यहाँ पे 350 बच्चे हैं और यहाँ 400 बच्चे। टोटल कर लीजिए, ये हो गया 700 प्लस 300 1000, 1000 प्लस 400, ठीक है, 1400 प्लस 250 तो 1650। ये अब टोटल परसेंटेज का वैल्यू देगा क्योंकि यहाँ पर 100 से गुणा करोगे, ये फ्रैक्शन वैल्यू। 450 बच्चे जो है वो फेल हुए थे और टोटल बच्चे जो है 1650 है। और यहाँ पर आपको इसी का परसेंटेज निकालना है, टोटल यहाँ पर अप्रोक्सीमेट परसेंटेज जो है वो आपको निकालना है। तो 450 डिवाइडेड बाय 1650 आपको उत्तर देगा इसका, ठीक है। अगर इसको सॉल्व करें तो यहाँ पर एक जीरो एक जीरो कट जाएगा, 5 से काटे तो ऊपर 9 आएगा, नीचे इसको 5 से काटे तो 33 आएगा, 3 से काटा जाए तो 3 यहाँ पे 11 आ रहा है, एक बटे ग्यारह जो है वो 27 होता है, ट्वेंटी, एक बटे ग्यारह जो है नाइन पॉइंट जीरो नाइन होता है, 3 से गुणा करोगे तो twenty seven point two seven percentage होगा, twenty seven point two seven percentage. तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू जो है वो आपका 27% होगा, ठीक है, क्योंकि ज्यादा करीब है ना, तो पूर्णांक के हिसाब से देखा जाए तो 27% ज्यादा करीब होगा। Next question, in which academic year the difference between the number of passed and students was the lowest? तो किस ईयर सबसे लोएस्ट है? बहुत आसान सवाल। सबसे कम डिफरेंस कहाँ दिख रहा है? यहाँ पर दिख रहा है ना 50 बच्चे, यहाँ तो 100 है, यहाँ पर 250 है, यहाँ पर 150 का डिफरेंस, अगले वाले में 200 का डिफरेंस। तो सबसे कम डिफरेंस जो है वो 13 और 14 में है, मतलब 13 14 is the correct answer. यहाँ पर सबसे कम डिफरेंस है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है आपको bar graph shows the import and exports in steel manufactured by the country in 2013 to 2017 दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से आपको निकालना क्या है इसके बारे में डेटा एक बार देख लेते हैं। यानी ग्रीन वाला जो है वो आपको यहाँ पर क्या दे रहा है, एक्सपोर्ट दे रहा है, इंपोर्ट जो है वो आपको रेड वाला दे रहा है। इस तरीके से पढ़ना है कि 2013 में इंपोर्ट हुआ 330 का, तो एक्सपोर्ट हुआ 400 का, तो ये करोड़ रुपया में है, मतलब 330 का मतलब इतना करोड़ रुपया और 400 मतलब 400 करोड़ रुपया, ठीक है। ये आपके ईयर्स में है 2013 से लेकर 17 तक का। क्लियर है? तो चलिए, what is the ratio of the imports in 2015-17, ठीक है, इंपोर्ट 2015-17 का टू एक्सपोर्ट इन 13-16। तो बहुत आसान है। इंपोर्ट की बात करें तो रेड वाला ग्राफ कब कब, 17 और 15-17 में, तो 15-17 में इंपोर्ट वाला ग्राफ 450 और 550 दोनों को जोड़ देते हैं तो 1000 आ जाएगा। अनुपात है एक्सपोर्ट का तो 13 और 16 का, 13 मतलब 400, 16 मतलब 440, इन दोनों का अगर जोड़ दिया जाए तो 840 होगा, ठीक है।
ये 1000 है और ये एक सौ, अ, आठ सौ चालीस है। अगर इसको कैलकुलेट करें ratio को जीरो जीरो कट जाता है, 4 से काटने पर यहाँ 25 आएगा, यहाँ पर 21 आएगा। तो एकमात्र ऑप्शन जो है वो सी होगा सवाल का सही उत्तर। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, the total imports of steel in 14 16 17 is what percent less than the exports from 13 15 17, correct to 1 decimal. तो 14 16 17, 14 16 17, 14 16 17 का आपको इंपोर्ट्स चाहिए। इंपोर्ट्स की हम बात करें तो यहाँ 360, 500 और 550 है। इन तीनों को जोड़ दिया जाए तो ये हो जाएगा 1050 प्लस 360, ठीक है, तो ये आ जाएगा 11, ये आ जाएगा 4, 1410, 1410 ये इंपोर्ट्स हो जाएगा। 13 14 17 में, 13 14 17 की बात करें तो ये हो गया आपका 13 और ये हो जाएगा आपका 15 और ये हो जाएगा 17। इसके एक्सपोर्ट्स की बात हो रही है तो ये हो जाएगा 400, ठीक है, प्लस 600 प्लस 650, तो 400 प्लस 600 हो गया 1000 प्लस 650 करोगे तो 1650 रुपया, 1650 करोड़ रुपया हो जाएगा, ठीक। आपको ये बता रहा है कि कितना परसेंटेज लेस है, तो परसेंटेज लेस की अगर हम बात करें, एक जीरो इस जीरो से कट जाएगा, 3 से काटा जाए तो यहां पर 55 आएगा, 3 से काटा जाए तो 4 टाइम जाएगा, ठीक है, और यहां पर 7 आ रहा है 47। अगर देखा जाए ये वैल्यू इससे कत-, कितना कम है तो 8 कम है, 8 डिवाइडेड बाय 55 मल्टीप्लाइड बाय 100। 5 से यदि हम काटे तो 5 से बन जाएगा 11 और ये बन जाएगा 20, मतलब ये हो गया 160 डिवाइडेड बाय 11, मतलब एक बार जाएगा यहां पर, ठीक है, और फिर 5 आ रहा है तो 14 टाइम्स, फिर 6 आ रहा है तो लगभग 14.5 टाइम्स आएगा, 14.5 यानी कि ये वाला जो है सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? तो परसेंटेज डिक्रीज निकालने के पहले आपको मैंने एक बात बता के रखा है कि आप टोटल वैल्यू में अगर आप ratio ले लें तो भी इंक्रीज या डिक्रीज परसेंटेज का वैल्यू चेंज नहीं होता। इसी चीज का आपको फायदा उठाना है। कभी भी परसेंटेज इंक्रीज या डिक्रीज का फॉर्मूला आ गया वहां पे आपको ratio लेना है पहले, उसके बाद इंक्रीज डिक्रीज निकालना है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, in how many years were the imports more than 80% of the average in export per year of the country during the 5 years. तो आपको ये पहले चाहिए कि आपका average एक्सपोर्ट्स क्या है, उसके बाद उसके 80% से ज्यादा होना चाहिए, उसके 80% वैल्यू से ज्यादा होना चाहिए। तो सबसे पहली बात आपके पास average एक्सपोर्ट होना चाहिए, 1 2 3 4 5 ईयर, इसका average एक्सपोर्ट निकालना है, एक्सपोर्ट मतलब ग्रीन वाला। तो एक्सपोर्ट का average निकालने के तरीके बहुत सारे, आप चाहे डिविएशन लगाइए चाहे जोड़ लीजिए, जो आसान लग रहा है वो करिए, ठीक है। देखिए अगर ये 400 है, इस 400 और 600 को जोड़ूं तो 1000 तो यही हो गया, ठीक है। अगर यहां पर 450 है और इस 650 को जोड़ूं, ठीक है, तो 450 प्लस 650 ये हो जाएगा 1100, 1100 प्लस 1000 हो गया 2100, 2100 में इस, ठीक है, 450 को जोड़ेंगे तो 2540 आ रहा है, ठीक है, 440 को जोड़ेंगे 2540 आ रहा है। इसका average निकालेंगे तो डिवाइडेड बाय 5 करना होगा, ठीक, एक बार और चेक कर लेते हैं, 400, 600, 1000, 1000 प्लस ये दोनों जोड़ोगे तो 1100, 1100 यानी 2100 हो गया, 2100 में इतना जोड़ोगे तो 2540 आएगा। इसका average निकालना है तो divide by five, divide by five मतलब इस जीरो का काटेगा दो बार, दो से मल्टीप्लाई करोगे तो 508 आ रहा है। इसका 80% वैल्यू चाहिए आपको, तो 80% मतलब 508 इंटू आठ बटे दस, ये हो गया 80%। एक दशमलव यहाँ चला जाएगा और ये आपका मल्टीप्लाई करने पर 64 और प्लस एट सिक्स आएगा, यहाँ पर 406.4 आ रहा है, 406.4। अगर ये 406.4 है तो ये आपको डिटरमाइन करना है in how many years imports is 80% of more than 80% of the average. तो इसका 80% इतना है, तो 406.4 से ज्यादा कब कब है आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक साल ये वाला है 2005, ये, ए, 2015, 2016 में भी है और 2017 में भी है, मतलब 3 वर्ष ऐसे जहाँ पर ज्यादा है। तो डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है ratio of the demand of motorcycles of companies A C to the production of motorcycles of B and C. तो जब भी नया ग्राफ आया तो पहले समझना जरूरी है। तो रीड द bar graph दिया हुआ है, यहाँ पर दिया है डिमांड और प्रोडक्शन। डिमांड रेड कलर में है, प्रोडक्शन आपका यहाँ ग्रीन कलर में है, इन लैक्स दिया है इन 2016। तो यहाँ पर companies A B C D E पाँच कंपनीज है, तो ए का डिमांड जो है वो 50 लाख का है, ए का जो प्रोडक्शन है वो 55 लाख का है, बी का प्रोडक्शन 45 का है तो प्रोडक्शन 38 का है, सी का डिमांड 60 का है तो सी का प्रोडक्शन जो है 72 का है। इस तरीके से आपको इसको रीड करना है। चलिए आगे समझते हैं, यहाँ जो चीजें दी हुई है आपको ratio किसका निकालना है, ए सी ई के डिमांड का और बी सी के प्रोडक्शन का। तो बी और सी कहाँ है, उसका प्रोडक्शन देखिए 38 प्लस 72, 8 जोड़ोगे तो 80 आएगा, फिर 3 जोड़ने पर 110 आ रहा है तो ये 110 बन गया, ठीक। अब इसके बाद ए सी ई के डिमांड की बात हो रही है तो ए का डिमांड है 50 लाख, सी का है 60, 110, ई का है 55, 110 में 55 जोड़ोगे तो 165 आएगा। 11 से कट गया, ठीक, 11 से पूरा कट जाएगा ये, 11 से काटने पर चलिए 55 से ही पूरा कट जाएगा, तो ये तीन अनुपात दो आएगा इसका उत्तर, थ्री इस टू टू, ठीक। चलिए अब यहाँ पर अगर आप 11 वाली गलती करते 165 देखकर तो यहाँ पर गलती होने के चांसेस थे, इसलिए पूरा कैलकुलेट करिए। Ratio में कभी-कभी चीजें जो है कट जाती है, 11 वाला फैक्टर बचता नहीं है, ठीक है। तो शॉर्टकट के जरिए आप गलती भी कर सकते हैं, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना। अब बोल रहा है सी डी ई का production is what percent less than total demand of motorcycles for all the 5 years. तो सी डी ई का प्रोडक्शन देखना है तो सी डी ई यहाँ पर है 40, 75 और यहाँ पर 72, इन दोनों को अगर जोड़ दिया जाए 72 प्लस 75 तो 147 होगा, इसमें 40 जोड़ दे तो 187 आएगा। ये टोटल प्रोडक्शन है सी डी ई का, सी डी ई का टोटल प्रोडक्शन है 187।
इसका टोटल कितनी कमी है बोल रहा है, is what percent less than the total demand of motorcycles for all the 5 years. तो टोटल डिमांड कितना है, टोटल डिमांड जो है वो यहाँ से है, इसको स्टार्ट करिए यहाँ से, तो ये बन जाएगा 40, अच्छा 50, 45, 60, 65 और 55। देखिए इसको जोड़ने का भी सोचिए कैसे जोड़े, 55 और 45 100 होता है, 60 और ये वाला जो 50 है, चलिए इस, इसको जोड़ देते हैं, इन दोनों को जोड़ेंगे 110। ऐसे भी जोड़ सकते हैं कि ये 110 हो गया, ये भी 110 हो गया, 220 यही हो गया, और ये 55 को जोड़ोगे तो 275 आएगा। ठीक, 11 से अगर मैं काट दूं इसको, क्योंकि देखिए जब भी आप यहां पर देख रहे हैं कि आपको परसेंटेज लेस पूछा जाए यानी परसेंटेज डिक्रीज, तो आपको मैंने बताया है प्रारंभिक मूल्य अंतिम मूल्य का ratio लेने से कोई भी चेंज नहीं आता परसेंटेज में। तो अगर मैं इसको परसेंटेज के टर्म्स पे इसको काटूं तो 11 से कटेगा तो 25 आएगा, ये 11 से कटेगा तो 17 आएगा, और वैल्यू इससे कितना कम है यही पूछा जा रहा है। तो आप देख पा रहे हैं यहां पर 8 कम है, 8 वैल्यू कम है किसमें, 25 में, मल्टीप्लाइड बाय 100 कर लीजिए 4 बार, मतलब कितना हो गया 32 परसेंटेज। ठीक है, 32 परसेंटेज कम है, तो बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है? चलिए, तो परसेंटेज इंक्रीज डिक्रीज वाला जो क्वेश्चन है उसमें भी कैलकुलेशन आसान किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है, तो आप इनिशियल वैल्यू फाइनल वैल्यू का ratio लीजिए, उसके बाद आप परसेंटेज में काम करिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दिया है, number of companies whose production of motorcycles is equal to और more than the average demand of motorcycles for over the 5 years. तो अब मोटरसाइकिल्स के डिमांड जो है, डिमांड अभी अभी हमने कैलकुलेट किया था, 50 और 60 110 होता है, 45 प्लस 65 भी 110 होता है, यानी 220 प्लस 55 करोगे 275 आएगा। 275 डिवाइडेड बाय 5 इसका average जो है ये कितना होगा, 55 आएगा। 55 average डिमांड क्या है, the number of companies whose production of motorcycle is equal to और मोर देन द average demand. तो इसके यानी कि 55 के बराबर या इक्वल टू होना चाहिए। ठीक, उन कंपनियों की संख्या जिसमें मोटरसाइकिल का उत्पादन 5% में मोटरसाइकिल के औसत मांग के बराबर या उसके अधिक है, तो 55 आ गया। कभी-कभी यहां पर केवल अधिक बोलता है तो उस केस में आपको 55 वाला नहीं काउंट करना है, लेकिन यहां बोला या तो 55 के बराबर या उससे ज्यादा होना चाहिए, क्या, तो इसका प्रोडक्शन। तो प्रोडक्शन के ऊपर ध्यान देते हैं कि देखते हैं कहां कहां 55 से ज्यादा या उसके बराबर है। प्रोडक्शन मतलब ग्रीन वाला ग्राफ, तो एक साल ये, ये हो गया, ए वाला, ये, ए वाला कंपनी इसको नहीं ले सकते, बी भी है, सी भी है, डी भी है, इसको नहीं ले सकते, तो ए सी डी तीन ही है यहां पर, तो इसको लेंगे। तो इस केस में आपको 55 लेना है। कभी-कभी केवल बोलता है कि इससे ज्यादा, इससे ज्यादा वाला केस अगर यहां पूछा जाता तो आप इस 55 को काउंट नहीं करते। इस बात का आप नोट करिएगा कि अगर केवल ज्यादा बोले तो आप 55 को के बराबर वाला जो है उसको आप नहीं ले सकते। ठीक, नेक्स्ट यहाँ पर अब आएगा हिस्टोग्राम। देखिए अभी तक हम जो क्वेश्चंस देख रहे थे, जैसे पिछले ही क्वेश्चन की मैं बात करूं तो यहाँ ए जो है इस bar graph के बीच में दिया हुआ है, मतलब ये ए के डेटा के बारे में बता रहा है। लेकिन यहां से अगर हम देखें तो अब आप देखेंगे कि ये डेली वेजेस है, मतलब 400 से 450 के बीच में नंबर ऑफ वर्कर्स जो है वो 30 है। इस तरीके के ग्राफ को हम कहते हैं हिस्टोग्राम, और ये आपके एग्जाम में पूछता है, ये आपके एग्जाम में आता है। 450 से 500 के बीच में कितने हैं तो 45, 500 से 550 के बीच में 65 है, और ये 550 से 600 के बीच में 60 है। इस तरीके से आपको हिस्टोग्राम को रीड करना होता है। सवाल क्या पूछ रहा है, आसान है, एक बार आपने रीड करना सीख लिया तो सवाल कोई बड़ी बात नहीं रखती। What is the ratio of the total number of workers whose daily wages is more than 500 to the total number of whose daily wages is are 600 and above? अच्छा, लेस देन 500 तो 500 के नीचे वाले और 600 के ऊपर वाले, इसका औस-, मतलब कि, अ, ratio क्या है बताना है। तो 500 के नीचे वाले क्या है, 30 प्लस 45 तो हो गया 75। 600 के ऊपर वाले की बात करें तो 55 प्लस 35, ठीक है, 5 जोड़ दोगे इसमें तो ये बन जाएगा 60 प्लस 35 करोगे तो 90, 15 से काटने पर ये बन जाएगा 5 और ये बन जाएगा 6, five is to six. A is the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हिस्टोग्राम का। The number of students who, who obtained less than 300 marks is what percent more than the number of students who obtained 350 or more marks. तो अब की बार यहाँ पर हिस्टोग्राम में मार्क्स दिया है और यहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिया है कि यहाँ पर मार्क्स जो ऑब्टेन्ड है वो दिया है कि 150 से 200 के बीच में 30 बच्चे हैं, 200 से ढाई, 250 के बीच में 45 बच्चे। इस तरीके से आपका यहाँ पर हिस्टोग्राम दिया हुआ है। सवाल क्या पूछ रहा है, the number of marks obtained by students who less than 300, तो 300 के नीचे मतलब यहां से इसके नीचे वाले कितने हैं भाई, तो 45 प्लस 30 प्लस 60, 30 प्लस 60 होता है 90, 90 में 45 जोड़ोगे तो 135 है यहां पर। और वो is, is more than the number of students who, who obtained 350 और मोर, तो 350 और इससे ज्यादा, 350 और इससे ज्यादा कितने हैं, तो ये 40 प्लस 35 है जो कि हो जाएगा 75। इससे कितना परसेंटेज ज्यादा है पूछ रहा है, तो 135 is to 75। अगर मैं इसे 15 से काट दूं, 15 से काटूं तो बन जाएगा 5, इसे 15 से काटूं तो बन जाएगा 9। कितना परसेंटेज ज्यादा है पूछ रहा है, तो देखिए यहां पर आ जाएगा 4 डिवाइडेड बाय 5 मल्टीप्लाइड बाय 100। 5 से काटने पर 20 आता है, मतलब कितना, तो ये हो जाएगा 80 परसेंटेज, 80 परसेंटेज ज्यादा है। तो अगर चाहे परसेंटेज इंक्रीज हो चाहे परसेंटेज डिक्रीज हो, आपको मैंने बताया है कि अगर आप इनिशियल वैल्यू फाइनल वैल्यू को ratio लेते हैं तो परसेंटेज में कोई चेंज नहीं होता। तो ये परसेंटेज इंक्रीज का सवाल था, तो इंस्टेड ऑफ इसको 135 और इसको 75 ही रखे रहे, मैंने क्या किया, इसको 15 से काट दिया तो 5 बार कटेगा, ये 9 बार कटेगा। तो 4 बढ़ रहा है 5 पे, तो 4 अगर 5 पे बढ़ रहा है मतलब कितना होगा इंक्रीज, 80 परसेंटेज का। क्लियर।
नेक्स्ट देखिए, यहाँ अब दिया हुआ है वजन, वेट दिया हुआ है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 40 से 45 के बीच में 30 बच्चे हैं, 45 से 50 के बीच में यहाँ पर 40 बच्चे हैं, 50 से 55 के बीच में 35 बच्चे। इस तरीके से इस हिस्टोग्राम को रीड करना है। दिया क्या है, number of students who is weighing less than 50 KG, less than 50 KG is what percent less than the number of students weighing 55 kgs और मोर। तो 50 केजी से नीचे, 50 केजी के नीचे कितने लोग हैं, तो 70 लोग हैं, और 55 केजी के ऊपर कितने लोग हैं, तो 55 केजी के ऊपर यहां पर दिया हुआ है डेटा। इन दोनों को जोड़ने पर आता है 100 और यह है 125। तो ये 125 70 जो है 125 से कितना कम है यही निकालना है। तो मैंने आपको कई बार बता दिया, एक बार और बता देता हूं, इसका ratio ले लीजिए, 5 से काटने पर 25, 5 से काटने पर 14। तो अगर आप देखें कि कितने परसेंटेज कम, कमी है यहां पर, ये इससे कितना परसेंटेज लेस निकालना है, तो ये 11 कम है, किसमें, 25 में, मल्टीप्लाइड बाय 100 करेंगे तो यहां पर आएगा 4, तो ये आ जाएगा 44 परसेंटेज। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हिस्टोग्राम यहां पर दिया हुआ है एजेस, ठीक है, distribution of patients being treated in a hospital in a city. तो 0 से 10 वर्ष के बीच में 10 बच्चे, 10 लोग हैं, और 10 से 20 वर्ष के बीच में यहां पर 14 लोग हैं, 20 से 30 के बीच में 20 लोग हैं, 30 से 40 के बीच में 24 लोग हैं। इस तरीके से हिस्टोग्राम यहां पर अरेंज्ड है। क्या दिया हुआ है, number of patients who are 10 और मोर बट बिलो 40 ईयर्स, मतलब 10 से ज्यादा और 40 से कम, 10 से ज्यादा और 40 से कम is what percent less than the number of patients who are 50 और मोर बट लेस देन 80। तो 10 से लेकर 40 के बीच में जो बच्चे हैं, मतलब जितने लोग हैं ये, ठीक है, is what percent less than who are more than 50 and less than 80। तो 50 से ज्यादा लेकिन 80 से कम, इससे कितना percent कम है ये बता रहा है। तो यहां पर आपको बताना है 10 से ज्यादा और 40 से कम, मतलब कितना, 20 प्लस 24, 20 प्लस 24 कितना हो गया, तो 44, 44 प्लस, प्लस 14 करेंगे तो 58 आएगा। Is what percentage less than, यहां पे जो 3 लोग हैं, यहां पर 3 कौन है, 2 प्लस 2 हो गया 4 प्लस 6 हो गया 10, एक कैरी फॉरवर्ड हो गया, 3 प्लस 3 प्लस 2 मतलब 8। इससे कितना कम है यही बताना है आपको, ठीक है। तो बताइए भाई कितना कम है, तो बीस ट्वेंटी टू कम है, divided by 80 multiplied by 100, ठीक है, यही परसेंटेज वैल्यू होगा। तो अगर मैं इसे 20 से काटूं ये 4 बन जाएगा 5, मतलब 110 डिवाइडेड बाय 4 आएगा। तो 27.5 है, यही सही उत्तर होगा, 27.5 परसेंटेज। क्लियर।
चलिए एक आखिरी सवाल और देखते हैं। Marks scored by students in an entrance exam दिया है, यहाँ मार्क्स है और यहाँ पर आपके नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है। यहाँ अगर आप देखेंगे 10 से 20 के बीच में 12 बच्चे, 20 से 30 के बीच में 16 बच्चे, 30 से 40 के बीच में 20 बच्चे, इस तरीके से अरेंज्ड है डेटा। सवाल क्या बोल रहा है, what is the ratio of the number of students who scored more than 30 but below 40। तो 30 से 40 वाले बच्चों का ratio पूछ रहा है जो कि 20 बच्चे हैं, to the total number, to the total number of students, यानी टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के साथ इसका ratio निकालना है। तो 30 से 40 के बीच में तो 20 बच्चे हैं, ये क्लियर हो गया था, और टोटल बच्चे मतलब इसका टोटल आपको निकालना होगा। तो देखिए भाई कैसे इसका टोटल निकालें। देखिए बहुत आसानी से आप इसका टोटल कर सकते हैं विदाउट ज्यादा कैलकुलेशन किए। देखिए 12 दिख रहा है आपको यहाँ, 12 और इस 8 को जोड़ेंगे तो 20 आ जाएगा, ठीक। ये 4 दिख रहा है और ये 16 दिख रहा है, इसको जोड़ने पर भी 20 आएगा। ये 20 दिख रहा है, इसको अलग से लिख लेते हैं। 12 और 28 इन दोनों को जोड़ने पर 40 आ जाएगा, तो 60 प्लस 40 मतलब कि 100 बच्चे, टोटल 100 बच्चे हैं। तो ratio किसका निकालना था, 30 से अधिक लेकिन 40 से कम अंक जो प्राप्त किए विद्यार्थी, इसकी कुल संख्या में का जो है, जो प्रवेश प-, परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों की कुल संख्या का कितना है, इसका औसत आपको अनुपात निकालना था, ठीक है। तो ये 30 से 40 वाले 20 है और टोटल इतने हैं, तो इसको काट लोगे कितना आएगा, वन इस टू फाइव आएगा, ठीक, one is to five, clear है, B is the correct answer, ठीक। चलिए अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूँ। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपका यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट में हमने प्रिपरेशन करवाया है। एक आखिरी वीडियो बचा है जो कि कल आएगा, ताकि ये हफ्ता जो है वो पूरा कंप्लीट भी हो जाए और नेक्स्ट वीक से, आने वाले हफ्ते से हम आपके साथ जुड़ेंगे प्रैक्टिस सेशंस के जरिए, ठीक है। तो प्रैक्टिस सेशंस में आपको जैसे कि बताया था, आपको स्टार्टिंग से ही बताया के रखा है कि कोर्स तो कंप्लीट होगा, साथ में अच्छा खासा आपका प्रैक्टिस भी रहेगा। तो नेक्स्ट वीक से जो है हम अच्छे खासे प्रैक्टिस वाले क्वेश्चंस भी करवाएंगे। यहाँ पर data interpretation का जो पार्ट 2 वीडियो बचा है उसमें मैं आपको टेबल ग्राफ और लाइन चार्ट के ऊपर जो क्वेश्चंस है वो मैं कराऊंगा। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जो कि इस पूरे सीरीज का आखिरी वीडियो रहेगा। Thank you.